ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। अगर आप पान का इस्तेमाल करते हैं गलत तरीके से तो आपके घर में माता लक्ष्मी का वास कभी भी नहीं होगा। पूज्य गुरु जी की कथा से ही सुन के आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही ज़्यादा छोटी वीडियो है और आपके लिए ये जानकारी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन सबसे पहले लाइक करिए, आज पहली बार आप इस नए चैनल पर सुन रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है। देखो स्क्रीन पर क्या दिख रहा है आपको, यहाँ पर दिख रहा है पान का पत्ता, बिल्कुल खड़ा खड़ा पान का पत्ता आपको दिख रहा है। एक छोटी सी चीज़ आपको समझा दूँ, उसके बाद आपको आसानी से सारी चीज़ें समझ में आएंगी, ठीक है। देखो जैसे मान लेते हैं कि ये कुछ इस तरीके से आप मानिए कि ये पान का पेड़ है, ठीक है, पान का पेड़ है। तो एक बात का विशेष ध्यान ये रखिएगा कि जो पान का तना होता है, ये तना होता है, इसमें होता है कामदेव का निवास, ठीक है। जो पान का पूरा का पूरा पत्ता होता है, ये जो बीच का पोर्शन आप देख रहे हैं, यहाँ से लेकर के और यहाँ तक का जो पोर्शन आप देख रहे हैं, जिससे मैं लाल कलर से कर रहा हूँ पेंट, यहाँ पर होता है माता लक्ष्मी का वास। और साथ ही साथ ये भी जानना आपको ज़रूरी है, ये जो आगे का पोर्शन आपको यहाँ पर दिख रहा है, जो मैं ब्लैक कलर से कर रहा हूँ, काले रंग से, यहाँ पर होता है दरिद्रता का वास, ठीक है। यानी कि ये वाला जो पोर्शन आपको दिख रहा है आगे का और ये पीछे का पोर्शन, यहाँ पर होता है दरिद्रता का वास। और ये जो पूरा का पूरा पोर्शन बीच का आपको यहाँ पर दिख रहा है, ये इतना पूरा का पूरा पोर्शन यहाँ पर होता है माता श्री लक्ष्मी का वास, ठीक है। इतनी बात समझ में आई। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, आग अगर आप अपने घर में पान का पत्ता खड़ा रखते हैं, जैसे मान ले पूजा पाठ में इस्तेमाल होता है, बहुत सारी चीज़ों में इस्तेमाल होता है खड़ा पान, तो आप कभी भी इस तरीके से सूखा पान घर में ना रखें। कैसे रखना है, आप कोई सा भी बर्तन ले लें और उसमें थोड़ा बहुत पानी डाल दें और उसके बाद इस पान के पत्ते को रखें। आप कभी भी पान वाली दुकान पर आप जाओगे तो कभी भी आपको सूखा पान नहीं दिखेगा, है ना। वो कभी ना कहीं पानी का छींटा मारता रहेगा या फिर इतना बड़ा उसके पास होता है और इसमें वो अपने पान को डुबा के रखता है लाल कपड़े से ढक के, देखा होगा आप लोगों ने। तो यही रीज़न होता है। दूसरा काम आपको ये करना है, अगर आपके घर में कोई व्यक्ति पान को खाता है या फिर आप खुद ही पान को खाते हैं, तो आप एक बात का विशेष ध्यान रखिएगा कि जब भी पान बनाने वाला आपको पान दे तो आप उससे कहना भैया ये पीछे का पोर्शन और ये आगे का पोर्शन आप तोड़ के दो। वैसे वो तोड़ के ही देता है, कभी भी खड़ा पान आपको खाने के लिए नहीं देगा, कभी भी नहीं देगा, लेकिन अगर वो देता है तो आप उससे तोड़वा लेंगे, ठीक है। एक उदाहरण आपको दिखाता हूँ, ये आप पान देखो, यहाँ पर एक पान वाले ने पान बनाया है। आप देखो यहाँ पर ये ऊपर का पोर्शन इसने काट दिया है। ये काटने का मकसद ये होता है, जो भी व्यक्ति ये ऊपर का पोर्शन खाता है और ये नीचे का पोर्शन खाता है, उसके घर में दरिद्रता का वास होता है, माता लक्ष्मी का वास नहीं होता। आप सबको एक चीज़ पता होगी कि एक साथ माता लक्ष्मी और दरिद्रता दोनों नहीं रह सकती। तो अगर आप ये वाला ऊपर का पोर्शन खाते हैं और नीचे का पोर्शन खाते हैं तो आपके घर में माता लक्ष्मी का वास नहीं होगा। किसका वास होगा?
दरिद्रता का वास होगा, ठीक है। तो इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा, जब भी आप पान को आप खाने के लिए जाएं तो ऊपर के और नीचे के पोर्शन को कटवा दें, यहाँ पर माता दरिद्रता का वास होता है, ठीक है। और एक बात जो मैंने आपको बताई है स्टार्टिंग में, एक बात का ध्यान रखिएगा, अगर आप अपने घर में पान के पत्तों को रखते हैं पूजा पाठ करने के लिए तो इस तरीके से सादे पान के पत्ते को ना रखें, इस पान के पत्तों पर पानी का छींटा मार दें या फिर कोई सा भी बर्तन ले लें और उसमें इस पान के पत्ते को रखिएगा, ठीक है। बहुत ही छोटी सी जानकारी थी, उम्मीद करता हूँ आपको समझ जरूर आई होगी। पूज्य गुरु जी की कथा से ही सुन के आपको समझाने की मैंने कोशिश की है। अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आया ना तो मुझसे नीचे कमेंट में ज़रूर पूछिएगा, मैं ज़रूर रिप्लाई करूंगा। वीडियो पसंद आई है लाइक करिएगा और आवाज़ मेरी आप पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।